नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है हमारे आज के इस सेशन में। हमारे आज के इस सेशन में हम अर्थशास्त्र का अध्याय दो, जिसका नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, यानी कि आज के इस अध्याय में भारतीय अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था के जो क्षेत्रक हैं, जिन्हें हम प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों क्षेत्रकों के अंदर बांट कर रखते हैं, उनके बारे में देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। सबसे पहले अगर मैं आर्थिक गतिविधि की बात करूं बच्चों, तो ऐसे क्रियाकलाप जिनको करके जीवन यापन के लिए आय की प्राप्ति की जाती है, यानी कि वो को किसी भी प्रकार का आर्थिक क्रियाकलाप हो सकता है, आप कोई भी प्रकार का रोजगार के अंदर भाग ले सकते हो जिससे कहीं ना कहीं आपके जीवन यापन के लिए जो आय होती है उसकी प्राप्ति हो। सभी काउंट होती है आर्थिक गतिविधियों के अंतर्गत। अर्थव्यवस्था को तीन क्षेत्र या सेक्टर में बांटा गया है, जिन्हें प्राथमिक या प्राइमरी, द्वितीयक या सेकेंडरी, तृतीयक या टर्सरी सेक्टर भी कहते हैं। सबसे पहले बच्चों अगर मैं बात करूं प्राइमरी सेक्टर की, तो बच्चों प्राइमरी सेक्टर वे होते हैं जो हमें प्राकृतिक संसाधनों से प्राप्त होते हैं, यानी कि या तो खनन के द्वारा या कृषि के द्वारा या कृषि से जुड़े हुए अन्य उद्योगों के द्वारा, अन्य प्राकृतिक संसाधनों के द्वारा जो हमें प्राप्त होते हैं उत्पाद, उन्हें कहा जाता है प्राथमिक क्षेत्रक। इस सेक्टर में होने वाली आर्थिक क्रियाओं में मुख्य रूप से प्राकृतिक संसाधनों के इस्तेमाल से, और प्राकृतिक जैसे भूमि भी एक प्राकृतिक संसाधन है, जल भी एक प्राकृतिक संसाधन है, तो अब भूमि के अंदर हमें खनिज भी मिलते हैं तो उनका खनन जो है, और ऐसे ही भूमि के ऊपर हम जो कृषि करते हैं तो वो जो कृषि जो है वो सभी काउंट होते हैं प्राथमिक उत्पाद से, यानी कि प्राकृतिक जो संसाधन है जो हमें प्रकृति से मिले हैं, जिसके अंदर हम भूमि को भी काउंट करते हैं, खनिजों को भी काउंट करते हैं। उत्पादन किया जाता है, उदाहरण कृषि और कृषि से संबंधित क्रियाकलाप, खनन आदि, तो ये सभी काउंट होते हैं बच्चों प्राथमिक क्षेत्र के अंदर। सेकेंडरी या द्वितीयक क्षेत्र, बच्चों प्राथमिक क्षेत्र से जो उत्पाद प्राप्त होते हैं उनको निर्माण या विनिर्माण उद्योग के द्वारा अन्य उत्पादों के अंदर बदलना या अन्य मूल्यवान चीजों के अंदर बदलना, ये कहलाता है द्वितीयक सेक्टर, यानी कि जो उद्योगों से जुड़ा हुआ है, विनिर्माण क्षेत्र से जो जुड़ा हुआ है। इस सेक्टर में प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के द्वारा अन्य रूपों में बदला जाता है, उदाहरण लोहा इस्पात उद्योग, ऑटोमोबाइल आदि। अब मैं बात करता हूं बच्चों टर्सरी या तृतीयक क्षेत्रक। टर्सरी या तृतीयक क्षेत्र क्या होता है बच्चों? इसके अंदर बच्चों सेवाएं आती हैं, जो सेवाएं प्रदान की जाती हैं, जैसे कि बैंकिंग सेवा, वित्तीय सेवा, इसके अलावा सूचना की जो सेवा होती है, परिवहन की जो सेवा होती है, ये जितनी भी सेवाएं जो आती हैं बच्चों, ये काउंट की जाती है तृतीयक क्षेत्र के अंदर। इस सेक्टर में होने वाली आर्थिक क्रियाओं के द्वारा अमूर्त वस्तुएं प्रदान की जाती हैं। उदाहरण यातायात, वित्तीय सेवाएं, प्रबंधन सलाह, सूचना प्रौद्योगिकी आदि। ये सभी काउंट होते हैं बच्चों तृतीयक क्षेत्र के अंदर। अब बच्चों मैं बात करता हूं सार्वजनिक क्षेत्र की, कि सार्वजनिक क्षेत्र क्या होते हैं। तो वे सेवाएं जो सरकार के द्वारा प्राप्त की जाती हैं, जो सरकारी होती हैं, उन्हें कहते हैं सार्वजनिक सेवाएं, जिसमें अधिकांश परिसंपत्तियों पर सरकार का स्वामित्व होता है और सरकार ही सभी सेवाएं उपलब्ध करवाती है। जैसे कि सरकारी अस्पताल हो गए बच्चों, यातायात हो गया, पब्लिक गवर्नमेंट जो ट्रांसपोर्ट होता है जिसके हम रोडवेज भी कह देते हैं, तो वो हो गया बच्चों। तो यातायात और जितने भी प्राय जो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट होते हैं, ये सभी काउंट होते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के अंदर। एक होता है बच्चों निजी क्षेत्र, जिसके ऊपर किसी निजी व्यक्ति या किसी निजी व्यक्तियों के समूह का हक होता है, वो होते हैं निजी क्षेत्र। वह क्षेत्र जिसमें परिसंपत्तियों का स्वामित्व और सेवाओं का वितरण एक व्यक्ति या कंपनी के हाथों में होता है। सकल घरेलू उत्पाद, इसके बारे में बच्चों मैंने आपको पिछले अध्याय में भी बताया था कि एक राष्ट्र के सभी आय को जब जोड़ दिया जाता है, अब चाहे वो निर्यात के द्वारा हो, चाहे उसके राष्ट्र के अंदर उत्पादित वस्तुओं के द्वारा हो, तो उन सबसे प्राप्त आय को क्या कहते हैं? सकल घरेलू उत्पाद। तो किसी विशेष वर्ष में प्रत्येक क्षेत्र द्वारा उत्पादित, प्रत्येक क्षेत्र यानी कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अंतिम वस्तुओं व सेवाओं के मूल्य उस वर्ष में देश का कुल उत्पादन की जानकारी प्रदान करता है। उत्पादन में तृतीय क्षेत्र का बढ़ता महत्व, कि कैसे तृतीय क्षेत्र अपना वर्चस्व कायम कर रहा है बाकी दो क्षेत्रों के ऊपर। तो भारत में पिछले 40 वर्षों में सबसे अधिक वृद्धि तृतीय क्षेत्र में हुई है, यानी कि संचार के क्षेत्र में या सुविधाओं के क्षेत्र में। क्योंकि देखो बच्चों, जैसे जैसे राष्ट्र का विकास होता है, उस देश में जो सुविधाएं होती हैं उनके अंदर भी बढ़ोतरी होती जाती है। इस तीव्र वृद्धि के कई कारण हैं, जैसे सेवाओं का समुचित प्रबंधन, परिवहन, भंडारण की अच्छी सुविधाएं, व्यापार का अधिक विकास, शिक्षा की उपलब्धता आदि। ये सब कारण है तृतीयक सेवाओं का बढ़ने का। किसी भी देश में अनेक सेवाओं जैसे अस्पताल, परिवहन, बैंक, डाक, तार आदि की आवश्यकता होती है। कृषि एवं उद्योग के विकास में परिवहन, व्यापार, भंडारण जैसी सेवाओं का विकास होता है। जैसे बच्चों कृषि के कारण भी तो अगर मैं बात करूं, जैसे कोई आपने कृषि बुआई की, उसके बाद अनाज होता है, उस अनाज को आप परिवहन के द्वारा ही तो मार्केट में लेकर जाते हो। अब वहाँ मार्केट में सामान खरीदा जाता है, बाद में उसका भंडारण किया जाता है। तो ये सभी चीज़ें आवश्यक हैं इसके विकास के लिए।
आय बढ़ने से कई सेवाएं जैसे रेस्टोरेंट, पर्यटन, शॉपिंग मॉल, निजी अस्पताल तथा विद्यालय आदि की मांग शुरू कर देते हैं। जब आपकी आय बढ़ेगी तो आप अच्छा खाने का प्रयास करेंगे, अच्छा पहनने का प्रयास करेंगे, तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को भी बढ़ावा मिल रहा है। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित कुछ नवीन सेवाएं महत्वपूर्ण एवं अपरिहार्य हो सकती हैं या हो गई है। अल्प बेरोजगारी। अब बच्चों मैं बेरोजगारी के प्रकारों की बात करूंगा। अल्प बेरोजगारी क्या होती है बच्चों? एक ऐसी बेरोजगारी जो दिखाई नहीं देती, यानी कि जो उस क्षेत्र के अंदर काम करने वाले लोग हैं, अगर उनमें से कुछ लोगों को हटा भी लिया जाए तो भी उस क्षेत्र के उत्पादन में कोई फर्क न पड़े, तो इसे कहते हैं अल्प बेरोजगारी। यानी कि अगर बच्चों कृषि क्षेत्र के अंदर से कुछ कुछ लोगों को, किसानों को हटा भी दिया जाए तो भी उसके उत्पादन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे बच्चों मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे समझाता हूं। मान लो किसी के पास दस बीघा जमीन है और वहां पे एक आदमी कृषि का उत्पादन कर रहा था, फसल का उत्पादन कर रहा था। अब बाद में उस उसी किसान के तीन बेटे जो बाद में उसी के साथ उसी कार्य के अंदर वहीं उसी खेत में लग गए, तो क्या बच्चों उत्पादन बढ़ेगा? नहीं सर, उत्पादन पहले जितना ही रहेगा। और अब उन लोगों को भी लगेगा कि हम काम कर रहे हैं, हम तो बेरोजगार नहीं हैं, पर कहीं ना कहीं ये अल्प बेरोजगारी है, यानी कि उनके काम करने से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो जब किसी काम में जितने लोग लोगों की जरूरत हो उससे ज्यादा लोग काम में लगे हों और वह अपनी उत्पादन क्षमता कम योग्यता से कर रहे हों, तो इसे प्रच्छन्न तथा छुपी बेरोजगारी भी कहते हैं। यानी कि ये दिखाई नहीं देती पर बेरोजगारी का ही एक रूप है। कृषि क्षेत्र में अल्प बेरोजगारी की समस्या अधिक है, अर्थात यदि हम कुछ लोगों को कृषि क्षेत्र से हटा भी देते हैं तो उत्पादन में विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये होती है बच्चों अल्प बेरोजगारी। अब मैं बात करता हूं शिक्षित बेरोजगारी की। शिक्षित बेरोजगारी का मतलब है बच्चों वो युवा जो पढ़ा लिखा है, शिक्षित है, सब कुछ उसके पास कुशल होने के बावजूद जब उसे रोजगार नहीं मिल रहा, तो ये होती है बच्चों शिक्षित बेरोजगारी। जब शिक्षित प्रशिक्षित व्यक्तियों को उनकी योग्यता के अनुसार काम नहीं मिलता तो उस बेरोजगारी को कहते हैं शिक्षित बेरोजगारी। कुशल श्रमिक जिसने किसी कार्य के लिए उचित प्रशिक्षण प्राप्त किया हो, कुशल यानी कि उसके पास कोई कौशल उपस्थित हो, उसे कहते हैं कुशल श्रमिक। और एक होता है अकुशल श्रमिक, जिसके पास किसी भी प्रकार का कोई प्रशिक्षण प्राप्त न हो, उसे कहेंगे अपने अकुशल श्रमिक।
संगठित क्षेत्र, संगठित क्षेत्र का मतलब है बच्चों वे क्षेत्र जो सरकार की निगरानी में रहते हैं, यानी कि कुछ विशेष प्रकार के कानूनों के तहत चलते हैं, उन्हें कहते हैं संगठित क्षेत्र। इसमें वे उद्यम यानी कि वे कार्य आते हैं जहां रोजगार की अवधि निश्चित होती है। रोजगार की अवधि का मतलब बच्चों कि आप एक हफ्ते में छह दिन काम करोगे या सात दिन काम करोगे या कितने घंटे काम करोगे, ये अवधि निश्चित हो, यानी कि एक यूनियन बना हो। ये सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं तथा निर्धारित नियमों व विनियमों के अनुपालना करते हैं। ये होता है बच्चों संगठित क्षेत्र। एक होता है असंगठित क्षेत्र, यानी कि जो किसी के नियंत्रण में नहीं होते या रजिस्टर्ड नहीं होते सरकार के अंदर। जैसे अगर मैं बात करूं घरेलू कार्यों की, कोई व्यक्ति किसी घर के अंदर, किसी व्यक्ति के घर में नौकरी करता हो, कोई खेत में नौकरी कर रहा है, कोई खेत में मजदूरी कर रहा है, जो मजदूर है, ये सब आते हैं बच्चों असंगठित क्षेत्रों के अंदर। छोटी छोटी और बिखरी हुई इकाइयों जो अधिकांशतः सरकारी नियंत्रण से बाहर रहती है से निर्मित होता है। यहाँ प्राय सरकारी नियमों की पालना नहीं की जाती, यानी कि यहाँ ना तो मजदूरी का समय निश्चित होता है और ना ही मजदूरी निश्चित होती है। दोहरी गणना की समस्या, बच्चों ये दोहरी गणना की समस्या क्या है, इसे इसके बारे में देखो कि आप कच्चे माल को भी उत्पादन के रूप में काउंट कर रहे हो और इसी माल से जब अन्य माल बना तो उसे भी उत्पादन के रूप में काउंट कर रहे हो, तो यहां हमने एक ही चीज की दो बारी काउंटिंग कर दी, तो ये होती है दोहरी गणना। देखते हैं कि ये समस्या तब उत्पन्न होती है जब राष्ट्रीय आय की गणना के लिए सभी उत्पादों के उत्पादन मूल्य को जोड़ा जाता है, चाहे वो प्राथमिक क्षेत्र से हो, चाहे द्वितीयक क्षेत्र से हो, चाहे तृतीयक क्षेत्र से हो, क्योंकि इसमें कच्चे माल का मूल्य भी जुड़ जाता है। अतः समाधान के लिए केवल अंतिम उत्पाद के मूल्य की गणना की जानी चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप गेहूं के मूल्य को अलग काउंट कर लो कि इस देश में इस बार 10 लाख रुपए की गेहूं हुई और बाद में उसी गेहूं से कच्चा माल, यानी कि उसी कच्चे माल से मैंने आटा बनाया और उस आटे की कीमत मैंने 20 लाख काउंट कर दी कि इस बार इस देश में 20 लाख का आटा हुआ, तो टोटल आय तो 30 लाख होगी, पर मैंने वो 10 लाख जो गेहूं में काउंट किया वो दो बार काउंट हो चुका है बच्चों, एक बार आटे के रूप में और एक बार गेहूं के रूप में। यानी कि अब अगर मैं 10 लाख को हटा दूं तो अंतिम जो उत्पाद बना था उससे वो कितने का था, 20 लाख का। यानी कि वास्तविक आय तो 20 लाख है पर काउंट कितनी हो चुकी है, 30 लाख। असंगठित क्षेत्र भूमिहीन किसान, कृषि श्रमिक, छोटे व सीमांत किसान, काश्तकार, बंटाईदार, शिल्पी आदि, ये होते हैं असंगठित क्षेत्रों में काम करने वाले लोग।
शहरी क्षेत्रों में औद्योगिक श्रमिक, निर्माण श्रमिक, व्यापार व परिवहन में कार्यरत कबाड़ व बोझा ढोने वाले लोगों को संरक्षण की आवश्यकता होती है। यानी कि ये सभी असंगठित क्षेत्रों के अंदर कार्य करने वाले लोग होते हैं। ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005, बच्चों ये सरकार के द्वारा चलाई गई एक बहुत ही अच्छी योजना थी जिसमें ग्रामीण परिवेश के अंदर जो लोग रहते हैं उन्हें रोजगार की गारंटी दी गई, कम से कम 100 दिनों के रोजगार की एक साल के अंदर। केंद्रीय सरकार ने भारत के 200 जिलों में काम का अधिकार लागू करने का एक कानून बनाया है, जिसे कहते हैं काम का अधिकार। काम का अधिकार मतलब सक्षम व जरूरतमंद बेरोजगार ग्रामीण लोगों को प्रत्येक वर्ष 100 दिन के रोजगार की गारंटी सरकार के द्वारा दी जाएगी और अगर इसमें सरकार असफल रहती है तो फिर बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। यानी कि 100 दिनों के लिए तो कम से कम रोजगार सरकार आपको देगी ही देगी। अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र से द्वितीयक क्षेत्र की तरफ का क्रमिक विकास, कि कैसे प्राथमिक क्षेत्र से द्वितीयक क्षेत्र का विकास हो रहा है। प्राचीन सभ्यताओं में सभी आर्थिक क्रियाएं प्राइमरी सेक्टर में होती थी। समय बदलने के साथ ऐसा समय आया जब भोजन का उत्पादन सरप्लस होने लगा। सरप्लस यानी कि बहुत ज्यादा होने लगा, यानी कि जितने भोजन की आवश्यकता ही नहीं थी उससे ज्यादा भोजन का निर्माण होने लगा। तो ऐसे में अन्य उत्पादों की आवश्यकता बढ़ने से सेकेंडरी सेक्टर का विकास हुआ, यानी कि प्राथमिक उत्पादों को अब किन्हीं अन्य उत्पादों में बदलने की आवश्यकता थी और प्राथमिक उत्पादों को कोई अन्य उत्पादों में बदलने वाला जो क्षेत्र होता है वो द्वितीयक या सेकेंडरी क्षेत्र ही होता है। और 19वीं शताब्दी में होने वाली औद्योगिक क्रांति के बाद सेकेंडरी सेक्टर का तेजी से विकास हुआ, क्योंकि उद्योग जो है वो सेकेंडरी क्षेत्र से ही जुड़े हुए हैं। सेकेंडरी सेक्टर के विकसित होने के बाद ऐसी गतिविधियों की जरूरत होने लगी जो औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा दे सके, यानी कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर, औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलता है। औद्योगिक उत्पादों को ग्राहकों तक पहुंचाने के लिए हर मोहल्ले में दुकानों की जरूरत पड़ती है। लोगों को अन्य कई सेवाओं की आवश्यकता होती है, जैसे कि accountant, tutor, marriage planner, software developer आदि की सेवाएं। तो ये सभी टर्सरी सेक्टर में आती हैं। यानी कि कैसे प्राथमिक सेक्टर से द्वितीयक सेक्टर का विकास हुआ और कैसे द्वितीयक सेक्टर से तृतीयक क्षेत्र का या टर्सरी क्षेत्र का विकास हुआ। तो बच्चों इसी के साथ हमारा ये अध्याय यहीं समाप्त होता है। इस अध्याय के अंदर हमने प्राथमिक, द्वितीयक व तृतीयक क्षेत्रों के बारे में जाना और इनकी एक दूसरे के ऊपर निर्भरता के बारे में जाना। अब हम मिलते हैं अर्थशास्त्र के अगले अध्याय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।